Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, हम सब इस बात को जानते हैं कि counseling जल्दी start करवाने के लिए रेजिडेंट डॉक्टर 27 नवंबर से स्ट्राइक पर हैं। उन्होंने पहले ओपीडी सर्विसेज विड्रॉल की थी और थर्ड दिसंबर से जो हॉस्पिटल में अदर रूटीन सर्विसेज हैं उनको विड्रॉल किया है। FORDA इन डॉक्टर्स का समर्थन कर रहा है और उसकी तरफ से बार बार हेल्थ यूनियन मिनिस्टर को लेटर लिखे जा रहे हैं। अभी fourth of November sorry fourth of December 21 को FORDA ने हेल्थ यूनियन मिनिस्टर को एक लेटर भेजा है जिसमें कहा गया है कि अगर नीट पीजी counseling को जल्दी से जल्दी start नहीं किया जाता है तो सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 21 से रूटीन सर्विसेज के साथ साथ इमरजेंसी सर्विसेज को भी विड्रॉल कर लिया जाएगा। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये मैटर एमसीसी के यूजी व पीजी दोनों के लिए है, इस कारण दोनों की counseling होल्ड पर है। ये जो आप FORDA का लेटर देख रहे हैं, इसमें address to health union minister को लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि अभी हमारे पास हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन पर डॉक्टर्स की कमी है। इसका कारण यह है कि नीट पीजी 21 की counseling अभी होल्ड पर है और admission अभी इस साल नहीं हुए हैं और admission नहीं होने की वजह से हम हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन में डॉक्टर्स की कमी को महसूस कर रहे हैं। इसमें यह भी कहा गया है कि इस विषय पर आपने मीटिंग की, इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। मीटिंग में कहा गया था कि एक सप्ताह के अंदर इसका सॉल्यूशन निकाला जाएगा, लेकिन आश्वासन देने के बाद भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिससे हमें मंडे से इमरजेंसी सर्विसेज को विड्रॉल करने पर भी मजबूर कर दिया गया है। इसमें आगे ये भी कहा गया है कि हम यूनियन government से आग्रह कर रहे हैं कि देश के रेजिडेंट डॉक्टर की शिकायतों पर ध्यान दें और जल्दी से जल्दी counseling प्रोसेस start करके admission की प्रक्रिया start करें। तो FORDA की तरफ से government को साफ साफ कह दिया है कि अगर वो जल्द से जल्द counseling start नहीं करते हैं तो सिक्स्थ ऑफ दिसंबर 21 से इमरजेंसी सर्विसेज भी विड्रॉल कर ली जाएंगी। इसकी कॉपी, इस लेटर की कॉपी पीएम को दी गई है। इसके बाद में हेल्थ यूनियन मिनिस्टर के साथ साथ ministry of social justice and empowerment government of India को भी इसकी कॉपी भेज दी गई है। तो अभी ये काफ़ी बड़ा इश्यू बन चुका है और अभी government को इसके बारे में कोई ना कोई ज़रूरी कदम उठाना ही होगा। तो जैसे ही इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल के साथ में बने रहें। जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट आएगी, counseling start हो जाएगी तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।